Hello parents, winter evening snack की एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि मटर की रेसिपी है। मटर तो वैसे भी बहुत हेल्दी होते हैं, इसे हमें अपने बच्चों को देना ही चाहिए। वैसे भी विंटर है, सीजनल वेजिटेबल है, तो इसका सीजनल वेजिटेबल का तो वैसे भी टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, तो इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखते हैं कैसे बनाते हैं इस रेसिपी को। तो यहाँ पे मैंने एक बोल भर के लिया हुआ है मटर, अच्छे से मैंने वाटर से इसको क्लीन कर लिया, वॉश कर लिया है। बेसिकली अब हम इसको प्रेशर कुक करेंगे, जिसके लिए मैंने इन मटर को डाल दिया है कुकर में। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। ध्यान दीजिएगा क्योंकि हम नमक का यूज़ बाद में भी करेंगे, तो इस स्टेज पे बहुत ही थोड़ा सा नमक डालिएगा। लिड लगा देंगे और इसे हम गैस पे रख देंगे दो विसल आने तक के लिए। मीनवाइल हम रेडी करेंगे इसका मसाला। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे एक बोल के करीब मटर लिया है, तो मैंने यहाँ एक टमेटो लिया है जिसे मैंने छोटे पीसेस में कट कर दिया है और अब मैं इसे ग्राइंड करूँगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो इसी स्टेज में आप ग्रीन चिली भी डाल सकते हैं टमेटो के साथ, लहसुन और अदरक भी डाल सकते हैं। तो चेक करते हैं तो देखिए बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट बन गया है। आगे के प्रोसेस के लिए मैंने यहाँ एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई गर्म होते से ही मैं इसमें रिफाइंड ऑयल थोड़ा सा डाल दे रही हूँ और अब हम इसे गर्म होने देंगे। आप चाहें तो इस स्टेज पे भी छोटी छोटी ग्रीन चिली करके आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच जीरा लिया है, क्योंकि मैं अपने बच्चे के लिए भी बना रही हूँ तो मैं यहाँ ग्रीन चिली नहीं ऐड करूँगी। जैसे ही जीरा क्रैकल हो गया, मैंने यहाँ पे जो टमाटर का पेस्ट बनाया था उसे मैं डाल दूँगी। जीरे के साथ इसे अच्छे से मिला लेंगे। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी सॉल्ट। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पहले भी हमने मटर को प्रेशर कुक करते समय हमने सॉल्ट डाला है, तो यहाँ पे टमाटर में मैं बहुत ही थोड़ा सा सॉल्ट डालूँगी। सॉल्ट इस स्टेज पे डालने से क्या होता है कि टमाटर बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं और वो तेल रिलीज़ कर देंगे। यहाँ पे चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं इसमें विसल आ गई है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। मसाले को देखते हैं तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से यहाँ पे तेल रिलीज़ हो गया है साइड्स पे। तो अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। मैं यहाँ पे डाली हूँ हल्दी, सूखा धनिया पाउडर, गरम मसाला, जीरा पाउडर। अगर आपको पसंद हो तो आप रेड चिली पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब इनको अच्छे से हम मिला लेंगे। अगर मिलाते समय आपको लगता है कि थोड़ा सा अच्छे से बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो गए तो आप कुछ ड्रॉप्स वाटर की इसमें ऐड कर सकते हैं।
और यहाँ पे मैं थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर रही हूँ। तो इन सबको मिला लिया है। थोड़ी देर हम इसे और पकाएँगे ताकि जो सूखे मसालों का कच्चापन है वो निकल जाए। तो देखिए ये अच्छे से मिल गए मसाले। और अब हम यहाँ पे प्रेशर कुकर का लिड हटा के चेक कर लेते हैं। तो देखिए मटर भी अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है, हमें इसे हाई फ्लेम पे ही दो विसल देनी है। एक्स्ट्रा पानी हम निकाल देंगे और अब इन मटर को हम ऐड करेंगे मसाले के साथ। तो हम मसालों में मटर डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए कितनी सिंपल है ये रेसिपी।
तो इस सिंपल सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरी मम्मी तो एवरी विंटर हम लोग के लिए ये रेसिपी ज़रूर बनाती थी और हम लोग बहुत इन्जॉय भी करते थे। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी है मेरी मम्मी की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, इस विंटर एंजॉय करिए टेस्टी हेल्दी डिलीशियस स्नैक। और आप चाहें तो इसके ऊपर प्याज भी स्प्रिंकल कर सकते हैं और इसे ग्रीन या रेड जिस सॉस के साथ चाहें आप खा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो please friends like share and subscribe. Thank you.